आज हम पढ़ेंगे पार्ट पांच बुद्धी मन तिनाली चीके बीड़ा इसको पढ़ने से पहले ये जान लो आप उदेशी क्या है इसका किसी बात प्रशनत में सवाल का तुरंत तथा सही से उत्तर देना ही हाजिर जवाबी है हाजिर जवाब व्यक्ति का सभी सम्मान करत है उसकी बुद्धी मत्तागी सब जगे प्रशन्सा होती है तिनाली राम एसे ही व्यक्ति दे तो परचिन भारत में विजए नगर नाम का एक राज्य था उस पर कृस्चन देव राय नाम के एक राज़ा राज करते हैं उनके दर बार बड़े बड़े विद्वान थे जिन में एक तिनाली राम भी थे तिनाली राम का वास्तिक नाम तो राम था परंतु वे तिनाली गाहों के रहने वाले दे इस कारण उनका नाम तिनाली राम पढ़ गया जिस परकार उत्तर भारत में मुगल समराथ अकबर और बीरबल के अने किस्से प्रसिद हैं ठीक उस जहाजिर जवाबी से सभी को आश्रे में डाल देते थे, हरानी में डाल देते थे समराज कृष्ण देव राये तेनाली राम का बहुत अधिक सम्मान करते रे एक दिन की बात है महराज तेनाली राम की किसी बात पर नराज हो गए विक्रोध में आपसे बाहर हो गए और बोले तेनाली राम जाओ अपना मू का बीना दिखाना महराज कृष्ण देव राये की इस आग्या वर सभी को बड़ी हरानी हुई कुछ ऐसे दर्बारी भी थे जो तेनाली राम इर्शिया करते दें अफरत करते रे ये दर्बारी तेनाली राम को नीचा दिखाने के अफर की तलाश में रहते रे मनलब दर्बार में इतनी जोहले सी थी कि आपस में लोग भी चिड़ते रे वहाँ पे भी समराट को तेनाली पकरोदिन होते देखके उन्हें बहुत प्रसंता हुई अगले दिन तेनाली राम को अपने मूँ को एक कपड़े से डखकर दर्बार में उपस्ती दुए हाजी रुए उन्हें देखकर सभी दर्बारी हसने लगे कि तु समराट आग बबूला होकर बोलें तेनाली मैंने तुमें कहा था कि तुम मुझे अपना कभी मूह मत दिखाना फिर तुमने दर्बार में आने का साहस कैसे किया कैसे तुमारी हिम्मत हुई आप आने की तेनाली राम को कारागार में डाल दिया जाए समराट ने अपने सैनिकों को आदेश दिया उकम दिया कि इसको काला गिरे में डाल दो दो सैनिक तिनाली राम को पकड़ने के लिए आगे बढ़े तिनाली राम ने उन्हें रोक कर समराच से नमरता पूर्वक कहा शमा करें माराज मैंने कोई अपराद नहीं किया है मैंने तो आपकी आग्या गपालन ही किया है आग्या मनला जो आपने मुझे आदेश दिया समराठ ने पूछा मेरी आग्या गपालन किया है वह कैसे आपने मुझे कहा था कि कभी मुझे अपना मुझे अपना मुझे मत दिखाना इसलिए मैं अपना मूँ ढखकर आया हूँ जिससे की मेरा चहरा आपको दिखाई ना दे तेनाली राम बोले दर्बार में ठहा का गुंज गया सारे हसने लगे महराज भी हसने बिना ना रह सके वे बोले तेनाली राम तुम सचमुच ही परशंसनी हो परशंसनी का आर्थे बिटा तारीफ के काबिल हो एक बार की घटना है महराज कृष्ण देवराय ने अपने दर्बार में गोशना की पांच दिनों के भीतर जो भी सबसे बड़ा पत्ता लेकर दर्बार में उपस्तित होगा उसे विशेश पुरस्कार दिया जाएगा मतलब इनाम दिया जाएगा दर्बार के सभी लोग पुरस्कार पाना चाहते रहे इसलिए सभी बड़े-बड़े पत्ते की खोज में निकल कर निकल पड़े तिनालिरा मत्यन निश्चिन बाव से अपने घर पर ही रहे निश्चित दिन आ गया अनेग लोग तरह तरह के बड़े पत्ते ले आए किंदू समराथ किशन देव राये ने राये को उनमें से कोई भी पत्ता पसंद नहीं आया वे मनी मन सोच रहे थे कि देखें तिनाली राम कोंसा पत्ता लेकर आएंगे तब ही तिनाली राम दर बार क्यों राते दिखाए दिये पर यह है क्या वे तो खाली हाथ हैं उनके हाथ में तो कोई भी पत्ता नहीं है स्वेम समराथ को भी तिनाली राम की इस प्रका खाली हाथ आने पर विसमे वह रानी हुई तिनाली राम तुम कब कुछ नहीं लाए दरबार में प्रवेश करती समराट ने उनसे पूचा मैं सोच रहा था कि तुम सबसे बड़ा पत्ता वश्य लाओगे लाया हूं माराज आपकी आग्यन उसा सबसे बड़ा पत्ता लाया हूं समराट को परणाम करते हुए तिनाली राम ने उत्तर दिया क्या उत्तर दिया देखिए पर तुम तो खाली हाथ हो समराट ने कहा तिनाली राम अपनी जेब से पान का पत्ता निकाला और उसे समराड को देते वे बोले महराज मुझे पान के इस पत्ते से बड़ा कोई पत्ता नहीं लगा इसलिए मैं इसी को ले आया पर यह तो बहुत चोटा पत्ता है समराड ने तेनाली राम से कहा अब राजा ने गई तो बहुत चोटा बत्ते तो किसी काम का नहीं है शमा करे महराज, मुझे माफ करे महराज किवल आकार में बड़ा या चोटा होने से कोई चोटा या बड़ा नहीं बन जाता हूँ किवल पान का पत्ता ही प्रतेक शुब किवल पान के पत्ते ही पूजा को संपन करते हैं इसलिए इससे बड़ा बला कौन होगा तेनाली राम ने बड़े ही सारल भास से कहा समराट कृष्ण देवराय का हिर्दे गदगद हो गया सबी दर्दाबारियों ने भी तेनाली राम की कुछ प्रशंसा की तेनाली राम की विरोधियों को भी उनकी बुद्धी मत्ता का लोहा मानना पड़ा समराट ने तेनाली राम को पुरस्कृत किया इनाम दिया और बोले मान गए तुम्हें तेनाली इस पाट से बीटा सिक्षा क्या मिलती है हमें सदे बुद्धी बल से काम लो हमें हमेशा अपने दिमाग से माई से सोचकरी काम करना चाहिए